नमस्कार, Real life recipe में आपका स्वागत है। आज हम पाव भाजी बनाएंगे। एकदम आसान तरीके से मैं आपको पाव भाजी बनाना बताऊंगी। इस रेसिपी को देखने के बाद आप होटल जाना भूल जाएंगे और घर पे ही पाव भाजी बनाकर खाना पसंद करेंगे। मिनटों में और आसानी से आप इस पाव भाजी को बना सकते हैं, क्योंकि इस पाव भाजी को हम तवे पे नहीं कुकर में बनाएंगे, जो कि बहुत जल्दी पककर तैयार हो जाएगा और साथ ही साथ ये टेस्टी भी बनेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने क्या-क्या लिया है वो देख लेते हैं पहले। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हम कुकर को गर्म होने देंगे। कुकर गर्म हो जाए तब हम उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा जब चटकने लगे तब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर मैंने तीन मीडियम साइज का लिया था। आप सोच रहे होंगे कि बटर की जगह मैंने तेल क्यों डाला। पाव भाजी हम तेल में ही बनाएंगे, बटर का इस्तेमाल हम बहुत थोड़ी मात्रा में करेंगे। टमाटर को एक से दो मिनट पकाने के बाद हम और बाकी सब्जियां इसमें ऐड करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ आलू। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का आलू छील करके काट करके ले लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे गाजर। एक गाजर मैंने यहाँ लिया है। आधा कप मटर, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। सारी सब्जियों को मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को कुकर में पकाने से ये जल्दी पक जाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सारी सब्जियों को बराबर चलाते हुए एक मिनट हम इसे पका लेंगे। एक मिनट बाद हम इसमें डालेंगे पानी। पानी यहाँ पर मैंने पूरे दो कप डाला है। अब हम इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। अब हम कुकर के ढक्कन को बंद करेंगे। इसे हम तीन सीटी आने तक पकाएंगे। पहली सीटी हम हाई फ्लेम पर लेंगे। पहली सीटी आने के बाद हम गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे। ये देखिए पहली सीटी आ गई है। अब हम गैस के फ्लेम को मीडियम पर रख देंगे। ये दूसरी सीटी भी आ गई है। तीसरी सीटी आने के बाद हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसे अपने आप से ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है चलिए आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। कढ़ाई को गर्म करेंगे। जब कढ़ाई गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। अब हम इसमें डालेंगे बटर। यहाँ पर मैंने एक चम्मच बटर लिया है। इसे मेल्ट होने देंगे। बटर मेल्ट हो जाए तब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च। इसे मैंने फाइन चॉप करके लिया है। इसी में हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। यहाँ पर मैंने तीन बड़े साइज का प्याज काट करके ले लिया है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। इसे हमें डीप फ्राई नहीं करना है, बस इसे हमें गुलाबी होने तक पका लेना है। अभी हम इसमें डालेंगे नमक। नमक हम यहाँ ध्यान से डालेंगे क्योंकि पहले भी हमने सब्जी में नमक यूज कर लिया है, तो इसका आप ध्यान रखें क्योंकि उस सब्जी को भी हमें इसमें मिक्स करना है। मीडियम फ्लेम पे एक से दो मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे।
आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है, ये गुलाबी हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बाकी मसाले। एक हरी मिर्च मैंने बारीक काट के लिया है। इसी में हम डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसे मैंने कूट करके लिया है, आप चाहें तो पेस्ट भी ले सकते हैं। सब्जी में हम लहसुन और अदरक के पेस्ट को मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच पाव भाजी मसाला। मसालों को हम सब्जी में मिक्स करते जाएंगे क्योंकि तेल में मसाले जल्दी से पक जाते हैं। अब हम इसमें लेंगे दो छोटी चम्मच काशमीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे जो भाजी का कलर है वो बहुत ही अच्छा आएगा। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास रेड फूड कलर है तो कुछ बूंदे उसके आप इसमें डाल सकते हैं। अब हम लेंगे कसूरी मेथी, इसे हम हाथों पे मैश करके डालेंगे। इससे इसका खुशबू और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। सारे मसालों को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया मैंने यहाँ पर ढेर सारा लिया है। इसे भी हम सारे मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाले और सब्जी भुनकर तैयार हो गए हैं। इधर कुकर भी ठंडा हो गया है। चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए कुकर से गैस निकल गया है। अब हम इसे खोलकर चेक करते हैं। आप देख सकते हैं सब्जी हमारा अच्छी तरह से पक गया है। ये देखिए सब्जी बहुत अच्छे से पककर तैयार हुआ है। अब हम इस पकी हुई सब्जी को कढ़ाई में डालेंगे। इसे डालते समय थोड़ा सावधानी बरतें क्योंकि छींटे हमारे ऊपर पड़ सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा क्योंकि आपको लग रहा होगा कि हमने आलू मटर की सब्जी बनाई है। तो चलिए अब हम इसकी भाजी बनाते हैं, एकदम पाव वाली भाजी। अब हम इसे पोटैटो मैशर की सहायता से अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। सब्जी इतनी अच्छी तरह से पक गया है कि आप चाहें तो इसे चम्मच से भी मैश कर सकते हैं, ये आसानी से मैश हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से मैश हो रहा है क्योंकि सब्जी जो है कुकर के अंदर अच्छे से पक गया है। ये देखिए सारी सब्जियां कितनी अच्छी तरह से मैश हो गए हैं। इसे हम थोड़ा मोटा मोटा ही रखेंगे। सब्जियां अच्छी तरह मैश हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे लगभग दो कप पानी। भाजी को हमें ज़्यादा थिक नहीं बनाना है क्योंकि इसे हमें पाव के साथ खाना है। अब हम इसमें डालेंगे नींबू, इससे इसका टेस्ट और भी खिल कर आएगा। इसमें मैंने आधा नींबू का रस डाला है। भाजी में नींबू डालना बहुत ही ज़रूरी है। नींबू की जगह पे आप यहाँ पर इमली का पानी भी ले सकते हैं। अच्छी तरह से इसे हम भाजी में मिक्स कर लेंगे। आपको भी ये पतला लग रहा होगा। अभी हम इसमें एक उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद जब ये ठंडा होगा तो ये गाढ़ा हो जाएगा। इसलिए मैंने यहाँ पे दो कप पानी डाला है और इसे हमें ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बनाना है क्योंकि ये अगर ज़्यादा थिक होगा तो फिर पाव में ये अंदर तक नहीं जा पाएगा और अच्छे से आप इसका टेस्ट नहीं ले पाएंगे। भाजी में अच्छी तरह से उबाल आ गया है। तो अब हम इसे एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे और पका लेंगे।
इसे पकाते हुए एक से डेढ़ मिनट हो गए हैं। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। तो भाजी बनकर तैयार है। अब चलिए पाव सेक लेते हैं। पाव भाजी बनाने के लिए ये पाव परफेक्ट है। ये पाव आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। अब हम इसे चाकू की सहायता से बीच से कट कर लेंगे। पूरा कट नहीं करना है, इस तरीके से हमें एक तरफ से इसे ज्वाइंट ही रखना है। अब हम पैन को गर्म करेंगे।
पैन जब अच्छी तरह गर्म हो जाए तब हम गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे और उसमें लेंगे एक चम्मच बटर।
इसमें हम डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच पाव भाजी मसाला अच्छे टेस्ट के लिए, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। इससे पाव का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इस पर पाव को पलट पलट करके सेक लेंगे इस तरीके से। अगर आप बिगनर्स हैं तो फिर आप हाथों का इस्तेमाल ना करें, चम्मच की सहायता से आप इसे सेकें। बिना एक्सपीरियंस के आप ये काम ना करें, नहीं तो आपके हाथ जल सकते हैं। इसे हम चारों तरफ से अच्छी तरह से सेक लेंगे। पाव भी अच्छे से सिक गया है। तो चलिए अब इसे हम सर्व करेंगे।
यहाँ पर एक थाली में मैंने लिया है बारीक कटा हुआ प्याज और नींबू। भाजी में अगर नींबू का टेस्ट कम लगे तो आप इसे डाल करके खा सकते हैं।
दूसरे पाव को भी मैंने इसी तरीके से सेक लिया है। अब हम इसमें डालेंगे भाजी। इस तरीके से आप एक बार पाव भाजी घर पे बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो देखा ना आपने कितनी आसानी से पाव भाजी बनकर तैयार हो गया। तो घर में भी आप होटल जैसे पाव भाजी बना करके खा सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बटर। तो देखा ना आपने कैसे मैंने दो से तीन चम्मच बटर से ही पाव भाजी बनाया है। और कुकर में बनाने से मैश करने का जो टाइम है वो भी बहुत कम लगा है। अगर तवे पे बनाते हैं तो ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो हाँ, अगर वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स करें। और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।